टेस्टी बंदी है कुल्चों के साथ पूड़ी के साथ इवन चावल के साथ बहुती मज़ेकी लगेगी हम इसमें ग्रेवी लगाएंगे तो वह बहुती मज़ेका त्यार होता है चना मसाला तो सेम रेसिपी ट्राइक किजिए साथ और मुझे बनाकर पीडबेक जरुरु दि तो चले स्टार्ट करें देख लेते कैसे बनाना है तो यहां पर मैंने देखे दो कब जो है काला वाला जो चैना आता है उसको मैंने भीगो के रख्या था रात भा तो यह बिल्कुल रेडी हो चुका है सोक हो चुका है तो इसे प्रेशर कुकर में ट्रांसफर कर लेंगे और तो पानी में 600 ml के लगबग इस्तेमाल कर रही हो ठीक है है मेरा थेन सौ अधेडल को मेरा घ्लास बढ़ कर दिया है अब इसके साथ इसमें आट कर लेंगे टेस्क ऍंवर्णि नमक नमक गए करने के बाद नसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और यहां पर मैं इस्तेमा प्रेशर कुक कर लेंगे जब तक कि इसमें 8-9 सीटी नहीं जाती या फिर अची तरीके से गल नहीं जाता ठीक है तो इसे प्रेशर कुक कर लिजेगा 8-9 विसल आने तक आप अपने कुकर के हिसाब से भी से कुक कर सकते हैं ठीक है बस अब हम यहां पर बनाएंगे हमारे चैन करने चैनल नहीं तरह में अच्छा से कलर नहीं आ जाता है ठीक है हलकालका गोर्डन हो जाए उतना आप इसे प्राइक कर लीजेगा तो यहां पर ढिकी प्याजे में ने अच्छी तरीके से फ्राइक कर लिए है यह इस पॉइंट पर है यह इस तरीके का जब हो जाए तो अब चाहब करना है अब हम इसमें एड़ जिंजर गालिक पेस्ट यहां पर मैं 2 टीजपून चितना जिंजर गालिक पेस्ट का इस्तमाल कर रहे हूं ठीक है तो 2 टीजपून डाल दीजिए और अनियन को बहुत ज़ारा लाल नहीं करना है अब आद जिंजर गालिक भी टो जो जो पाउडड़ मसालय से बिल्कुल वही जाएंगे। बहुत ही नॉर्मल से इंग्रीडिंट है यह लिए लेक आपना को यह लिए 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 भोषम प्रहार कर लिए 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 केमारे अपाउड़ बालस सब्सक्राइब कि तेस्ट में में सेम रेसिपी जरू ठीजेगा स्टैस्ट्राइब नमक सेअ नमक मिटमक जान रेखिए सबस्य एक हमने जाए दाने तेस्पून रेगले लाल देखिए राओंड त्वार्द मिच्वां कॉट्ध मुटना लाट Ses 2 तीस्पून जिनी कईरी में घाल के अची तरीके से Mix गें सुछू के अची तरीके से Mix गा Samuel यहां है थो हम बनाते हुआ वहां वाल पानेखा थे बवूञ जा बहुत के निए एक समय का बैर में धाले चामकुर्णysis के यह को पे इसे हों बसक्राविक देडिए हैं कुक हो चुक है हम से चेक कर लेते है कि ना शॉक रिख्ट कर लेते हैं वंड बशी ने करaltra कि अरुक हो गई है इसमें लिखनी सविस्ति संदम में चाहिए चेक लेते हैं वह चोली में साल ही जो चैना है आप इसमें डाल दीजिए तो बहुत ही मज़ेगा यह बन का त्यार होता है इंग्रेडेटट अच्छी तरीके से मसाला में मिक्स कर लिए ज़ेगा चनो को और जब एक बार यह मिक्स हो जाए ना हमें क्या करना है यह जो आलू हमने उबाले हैं उसे मैश कर लेना इस तरीके से तो यह क्या करेंगा ना बहुत ही अच्छा गाड़ापन देगा हमारी जो चनी के ग्रेवी तो आलू को जब आप मैश कर लेंगे और तो इसको गाड़ापन देगा बहुतसे लोगों यहाँ पर बैसन करते हैं लेकिर हम पर बैसन कर लिए करेंगे आप देखिंगे आलो को जबाब मैश कर लेंगे और अच्छी गुद्स कर लिए टीके अ कर लिए अच्छी तरीक्ते से मीक्स टीने मिक्स कर लिए। अच्छी तरीके 60 था किन यहाद मिक्स, टीने और पानमेश से लिए बिल्कुल नोग के न्यवका तो यह तो फोडिके 10 लिखों, मिक्स, ताकि विवक, निक आव Feed, मिक्स, बॉप ईząहां। और जब यह इस तरीके से कूक हो जाए तो बस यह रेड़ी है इसमें हम आड़ कर लेंगे धनिया पत्ता इसी फ्रेशली कट करके मैं आड़ कर रही हूँ बहुत अच्छा फ्रेवर दीका और सीजन में भी है तो आप जरूर आड़ किजिए गर धनिया पत्ता ठीक है यह जब यह दो कट करके मैंने आड़ कर लिया है तो इसके बार इसमें अड़ कर लेंगे 2–3 गरीन चिली वारीयाई झाफ घ्र ग्रीन चिली करके हैाँ ओं तरह पर आप हमने बेसन वगेरा कुछ भी नहीं आड़ किया और उसके बावजूर हमारा जो चना मसाला है बेखुल मज़े का बन कर त्यार हो गया है इसी तरीके से बनाएगा मुझे फीडबैक जरूर दीजेगा कि आपको कैसे लेगा और मैंने इसे चावल के साथ सर्फ करने वाली हो मु अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा शेयर कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन को जरूर आं किजिएगा चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब किजिएगा बस यह बिल्कुल रेडी है मैं मिलूंगे आपसे दूसरे नए वीडियो में तब तक दिले अल्ला हाफिज